देखें, जो अभी एस्थेनोस्फेरिक पार्ट की बात हमने की थी कि एस्थेनोस्फीयर में जो प्लेटों की मूवमेंट हो रही है, देखें यहाँ पर ये दुर्बलता मंडल है और ये संवहनी तरंगें हैं। यहाँ पर दो प्लेटें जो ये हो रही अपसरित हो रही हैं, लेकिन यहाँ पर देखो अभिसरण हो रहा है। जैसे वहाँ भारतीय प्लेट अंदर जा रही थी, ये प्लेट जा रही है, तो इसके कारण ये लगातार जो भूपरपटी है या क्रस्टल पार्ट है अस्थिर है। और हम लोग जानते हैं कि जो भी क्रस्टल पार्ट है लगातार अनेक प्रकार के बलों के क्या है, प्रभाव में है। तो ये संपूर्ण विश्व इस प्रकार की प्रक्रियाओं से क्या हो रहा है, गुजर रहा है। जैसे यहाँ पर आप देखो कि ये प्लेट नीचे की तरफ क्षेपित हो रही है, ये प्लेट ऊपर जा रही है, तो इसको यूरेशियन प्लेट समझो, इसको भारतीय प्लेट आप समझे। और ये लगातार प्रक्रिया विश्व में संपादित हो रही, तो जहां भी संक्रमणीय क्षेत्र है वहां पर ये क्या हो रहा है, लगातार ये प्रक्रियाएं घटित हो रही हैं। कोई भाग उत्थापित हो रहा है, कोई अवतलित हो रहा है, और पृथ्वी भूकंप और ज्वालामुखी के माध्यम से लगातार अपनी ऊर्जा की अभिव्यक्ति कर रही है। इसके बाद हम हिमालय के संदर्भ में देखेंगे। अब देखो हिमालय के निर्माण की प्रक्रिया को इस वीडियो के माध्यम से आराम से आप समझ सकते हैं। देखें ये पेंजिया का विभाजन है और ये अफ्रीका क्रेटेशियस में टूटा और ये उत्तर पूर्व की ओर प्रायद्वीपीय पठार जा रहा है, प्रायद्वीपीय पठार जा रहा है। और ये देखो अब ये टेथिस सागर वाला क्षेत्र है और यहाँ पर अब ये साढ़े छह करोड़ वर्ष पूर्व जो घटना घटी थी, टेथिस सागर को क्रॉस करते हुए यहाँ पर यूरेशियन प्लेट से ये प्लेट टकरा गई और टकराने के फलस्वरूप जो वलन की प्रक्रिया हो रही है, लगातार यहाँ उत्थापन की प्रक्रिया चल रही है। देखेंगे अपना हिमालयी क्षेत्र अब ऊपर आ गया, इतने ऊपर आ गया कि यहाँ पर आइस लाइन को क्रॉस करते हुए ये अपना एवरेस्ट बना और ये एवरेस्ट लगातार अभी भी उत्थापन की प्रक्रिया से गुजर रहा है। तो ये प्रक्रियाएं लगातार चल रही हैं। ये देखें अपना एवरेस्ट है जिस पर जब किरणें पड़ती है तो स्वर्ण रंग की दिखाई देती है और ये तापक्रम व्युत्क्रम की प्रक्रिया के कारण यहाँ पर सतत रूप से कोहरा का निर्माण या बादलों का निर्माण होता रहता है। अब यहाँ देखो, देखो ये टेथिस सागर है और ये मान लो यूरेशियन प्लेट है और ये भारतीय प्लेट, दोनों प्लेटें एक दूसरे की ओर कन्वर्जेंट मोशन करते हुए जा रही हैं और ये टेथिस सागर अब संकुचित हो रहा है, तो संकुचन के कारण यहाँ वलन की प्रक्रिया भी धीरे धीरे संपादित हो रही है। और जैसे ये प्लेटें साढ़े छः करोड़ वर्ष पूर्व ये प्रक्रिया संपादित हुई, लेकिन जो उत्थापन की प्रक्रिया थी, जैसा कि मैंने अभी बताया कि ये कब शुरू हुआ, ओलिगोसीन से पूर्व इयोसीन में ये जैसे टकराई तो टेथिस हिमालय का निर्माण हुआ, अर्थात ट्रांस हिमालय जिसका काराकोरम भाग है। इसके बाद धीरे धीरे क्रमशः तीनों सीरीज, अन्य सीरीज कौन कौन, महान हिमालय, मध्य हिमालय और शिवालिक हिमालय का निर्माण हुआ। लेकिन जैसा कि बताया कि पूरा हिमालयी क्षेत्र विकास की प्रक्रिया से आज भी गुजर रहा है। कौन सी प्रक्रिया?
ग्लिप्टोजेनेसिस। पहले क्या होती है? लेथोजेनेसिस, देन ओरोजेनेसिस, ग्लिप्टोजेनेसिस। तो ग्लिप्टोजेनेसिस की प्रक्रिया से आज भी गुजर रहा है, इसमें उत्थापन की प्रक्रिया भी हो रही है और बहिर्जात प्रक्रमों के कारण ये अपर्दित और अपक्षयित भी, अपक्षयित और अपर्दित भी हो रहा है, जिसका परिणाम क्या है? आसपास के महान मैदानों का निर्माण। तो लगातार इसी तरह से उत्थापन चल रहा है, लेकिन ये उत्थापन की प्रक्रिया बड़ी शीघ्रता से आपको दिखाई गई, इतनी तीव्रता से इसमें उत्थापन नहीं हो रहा। हाँ, जब ओरोजेनी हुई थी जैसे अल्पाइन हलचल के दौरान तो तीव्रता यही रही होगी, लेकिन वर्तमान में ये एक डायस्ट्रॉफिक फोर्स की तरह हमें दिखाई देता है। डायस्ट्रॉफिक फोर्स यानी पटल विरूपणी, जिसका प्रभाव हमें ईगो ईगो के बाद दिखाई देता है। तो जैसा कि हम लोगों ने देखा कि 1948 में जब भारतीय सर्वेक्षण विभाग ने बताया था कि इसकी ऊंचाई आठ, आठ हजार आठ सौ अड़तालीस मीटर है, उसके इतने वर्ष बाद कई दशक बीत गए, नेपाली सरकार और चीनी सरकार का एक ज्वाइंट मिशन था, तो दोनों के सर्वेक्षण विभाग ने ये घोषणा कर दी कि इसमें 1948 में जो घोषणा की गई थी, जिसकी घोषणा की गई थी 1948 में, मान्यता 1950 में दी गई, तब से ये लगभग 86 सेंटीमीटर ऊंचा हो चुका है।